उत्तर प्रदेश में देश की प्रथम एजुकेशन टाउनशिप आज का पहला बिंदु है। आप लोग लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने 23 अगस्त 2022 को अमेरिका की तर्ज पर विकसित होने वाली देश की प्रथम एजुकेशन टाउनशिप परियोजना को मंजूरी दे दी है। सरकार और निजी क्षेत्र के लिए खोली जाएगी। देश दुनिया को प्रतिष्ठित सरकारी व निजी विश्वविद्यालय अपना कैंपस खोला खोल सकेंगे। अटल आवासीय विद्यालय जैसे प्राथमिक और माध्यमिक विद्यालय भी खोलेंगे। स्नातक व परास्नातक की पढ़ाई के लिए विश्वविद्यालय कॉलेज की स्थापना होगी। मैनेजमेंट, तकनीकी, विधि व मेडिकल से जुड़े पाठ्यक्रम, पढ़ाई व रिसर्च आदि होंगे। मुख्यमंत्री द्वारा प्रदेश में ऐसी पांच टाउनशिप विकास करने का निर्देश दिया गया है। नीट, आईआईटी, यूपीएससी जैसे प्रतियोगी प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी कराई जाएगी। टाउनशिप में ही छात्रों और अध्यापकों के लिए आवास की भी व्यवस्था होगी। अमेरिका के पीटर्सबर्ग, यूएई के दुबई में नॉलेज सिटी और शाहजहां के नॉलेज विलेज में ऐसी व्यवस्था है, जहां विश्व के कई देशों के प्रतिष्ठित विश्वविद्यालय के कैंपस हैं। उत्तर प्रदेश के बरेली का भरतौल गांव 3 सितंबर 2022 के सभी ग्रामीणों के घर तक आर आरओ पानी पहुंचाने वाला प्रदेश का पहला गांव बन गया है। नोएडा में सुपरटेक समूह के ट्विन टावर को 28 अगस्त 2022 को ध्वस्त करने में 12 सेकंड का समय लगा था। ये वही ट्विन टावर है जो कि अवैध रूप से बनाया गया था। वह राज्य जिसने हाल ही में जल शुल्क नियमावली को मंजूरी दिया है, उत्तर प्रदेश है। देश का वह राज्य जिसने हाल ही में राज्य में जेल मैनुअल 1941 के स्थान पर जेल मैनुअल 2022 लागू किया है, उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में जमीन की खुदाई के दौरान 1000 साल पुरानी सूर्य भगवान की प्रतिमा प्राप्त हुई है, हमीरपुर। गन्ने के उत्पादकता को बढ़ाने के लिए उत्तर प्रदेश सरकार ने कौन सी योजना शुरू की है? पंचामृत योजना। उत्तर प्रदेश का वह जिला जहां हाल ही में राज्य के पहले टेबल टॉप एयरपोर्ट का निर्माण किया गया है, चित्रकूट है। उत्तर प्रदेश वह शहर जिसकी हाल ही में 11 साल की औसत पर इंडियन रोड कांग्रेस की मेजबानी मिली है, लखनऊ है। उत्तर प्रदेश में लोक कलाओं एवं स्थानीय व्यंजनों को प्रमोट करने के लिए उत्तर प्रदेश संस्कृति विभाग ने किस नाम से सामुदायिक रेडियो शुरू किया है? रेडियो जयघोष है।
यूपी ग्लोबल इन्वेस्ट समिट 2023 के विश्व का पहला भागीदार देश सिंगापुर है। उत्तर प्रदेश वह जिला जहां हाल ही में राज्य सरकार ने डिजिटल फुल म्यूजियम बनाने का निर्णय लिया है, प्रयागराज है। उत्तर प्रदेश का वह स्थान जहां हाल ही में राज्य सरकार ने नर पक्षी विहार बनाने का मसौदा तैयार किया है, करछना प्रयागराज है। केंद्रीय आंकड़ों के अनुसार देश में सर्वाधिक इलेक्ट्रिक वाहन की संख्या वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। चंद्रशेखर आजाद विशालकाय प्रतिमा लखनऊ में स्थापित की जाएगी। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के तर्ज पर राम कॉरिडोर अयोध्या में बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश का वह शहर जहां हाल ही में स्वनिधि महोत्सव मनाया जाएगा, कानपुर में। मुख्यमंत्री नगर सृजन योजना उत्तर प्रदेश में शुरू की जाएगी। हिरासत में हुई मौतों के संदर्भ में पहला स्थान उत्तर प्रदेश का है। एक तहसील एक उत्पाद आरंभ करने वाला राज्य उत्तर प्रदेश है। अगला बिंदु है B pharma medical device park. Uttar Pradesh द्वारा मध्य और पश्चिम उत्तर प्रदेश को B pharma medical device park के रूप में विकसित किया जा रहा है। मेडिकल डिवाइस पार्क को विकसित करने के लिए गौतम बुद्ध नगर को चुना गया है। इस पार्क को जेवर एयरपोर्ट के निकट ही बनाया जाएगा। उत्तर प्रदेश में बी फार्मा पार्क के निर्माण के लिए गाजियाबाद, लखनऊ, कानपुर, गोरखपुर, हापुड़ को चुना गया है। उत्तर प्रदेश में बने मेडिकल डिवाइस और दवाइयों को जर्मनी, फ्रांस, साउथ एशिया और यूएसए में सप्लाई किया जाएगा। वर्तमान में मेडिकल के क्षेत्र में Uttar Pradesh growth state value addition one billion dollar की से कम है, जिसे दो से तीन बिलियन डॉलर तक किया जाएगा। हर घर नल कनेक्शन। जल जीवन मिशन के तहत ग्रामीण इलाकों में हर घर नल कनेक्शन देने में अक्टूबर 2022 के माह में शाहजहांपुर देश में नंबर वन रहा। जल जीवन मिशन द्वारा जारी अक्टूबर 2022 माह के आंकड़ों के अनुसार सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाले उत्तर प्रदेश के जिलों में शाहजहांपुर, बुलंदशहर और बरेली शामिल थे। मुख्य न्यायाधीशों का तेईसवां अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ के सिटी मॉन्टेसरी स्कूल में मुख्य न्यायाधीशों के तेईसवें अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन का आयोजन किया गया। 18 से 22 नवंबर 2022 तक आयोजित चार दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में इकसठ देशों से दो दो सौ पचास से अधिक मुख्य न्यायाधीश, राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री, कानूनविद आदि प्रख्यात हस्तियां हिस्सा लिए। इस अंतर्राष्ट्रीय सम्मेलन में शामिल सभी प्रतिभागियों ने विश्व एकता एवं शांति के विश्व के ढाई अरब बच्चों और आने वाली पीढ़ियों के लिए सुरक्षित और सुखमय भविष्य की गारंटी प्रदान की गई।
अगला बिंदु है सब जूनियर राष्ट्रीय बैडमिंटन चैंपियनशिप 2022। उत्तर प्रदेश के लखनऊ में 18 से 23 नवंबर 2022 तक योनेक्स सनराइज चौंतीसवीं sub junior under 13 national badminton championship 2022 का आयोजन किया गया। उत्तर प्रदेश बैडमिंटन संघ के सचिव सुधर्मा सिंह हैं। इस चैंपियनशिप में बालक एवं बालिका की एकल एवं युगल प्रतिस्पर्धा खेली गई, जिसमें इकतीस टीमों ने भाग लिया। प्रतियोगिता के एकल वर्ग में उड़ीसा के तन्वी पत्री ने उत्तर प्रदेश की दिव्यांशी गौतम को सत्ताईस सात इक्कीस दस से हरा करके चैंपियनशिप में बालिका वर्ग की विजेता बनी। वहीं बालक के एकल में तेलंगाना के निशांत ने आंध्र प्रदेश के अखिल रेड्डी वप्पा को हराकर पुरस्कार को प्राप्त किया। प्रतियोगिता के डबल में बालिका वर्ग ने लक्ष्य एनडी और दीक्षा एस आर तथा बालक बालिका वर्ग में मार्टिन इंगुइड और ऋषभ नागनोव ने अपनी अपनी प्रतियोगिता में प्रथम स्थान प्राप्त किया। भारतीय मुद्रा परिषद सम्मेलन। भारतीय मुद्रा परिषद में 104वें वार्षिक सम्मेलन का आयोजन लखनऊ के गोमती नगर में अंतर्राष्ट्रीय बौद्ध शोध संस्थान में आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम का उद्घाटन उत्तर प्रदेश की राज्यपाल श्रीमती आनंदीबेन पटेल जी ने किया। इस अवसर पर राज्यपाल ने कहा, मुद्रा किसी भी देश की संस्कृति सभ्यता का प्रतिबिंब होती है। इसे तत्कालीन इतिहास एवं अर्थव्यवस्था की जानकारी मिलती है, जिससे हमारी आगामी पीढ़ी को हमारे समृद्ध संस्कृति का ज्ञान होता है। इस अवसर पर राज्य संग्रहालय लखनऊ द्वारा लघु चित्र आधारित छायाचित्र प्रदर्शनी का आयोजन भी किया गया। अगला बिंदु है कॉमन फैसिलिटी सेंटर। एक जनपद एक उत्पाद के तहत चयनित मूंज क्राफ्ट को देश विदेश तक पहुंचाने के लिए नैनी में महेवा महेवा में कॉमन फैसिलिटी सेंटर बनाया गया। यह सेंटर 600 वर्ग मीटर में बनाया जाएगा, जो कि मूंज उत्पादों की बिक्री में कारगर साबित होगा। इस सेंटर में raw material bank, lab, research centre, training centre भी होगा। लैब में इलाहाबाद केंद्रीय विश्वविद्यालय समेत कई विश्वविद्यालयों द्वारा शोध होगा। ये शोध मूंज के कच्चे माल के रूप में उपयोग वाले कांसा और सरपत के उत्पादन को लेकर होगा। यूरोपीय देशों में मूंज क्राफ्ट को निर्यात करने के लिए इसमें हर्बल रंग का प्रयोग किया जाएगा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।